सो हे माय सीहार्ट आज के इस वीडियो में ना हम ये प्यारे से पिंटरेस्ट की वीडियो को करेंगे रिक्रिएट। उसके लिए एक ए फोर साइज़ पेपर ले लेंगे एंड उसे फोल्ड कर देंगे, नीचे की स्पेस को कर देंगे कट। एंड आप लोग सोच रहे होगे कि वो था एक डिज़ाइनर पेपर एंड ये एक प्लेन सा पेपर तो नहीं है। तो उसके लिए एक ट्रांसपेरेंट शीट पर अपने प्यारे से स्केचेस को करो स्क्रिबल। अरे हाँ, ये एक चैलेंज है जो मेरे दीदी ने दिया था, कहा था कि पिंटरेस्ट के ओरिगामी वीडियोस को करो रिक्रिएट, तो मैंने कहा ठीक है। एंड आप लोग भी मुझे चैलेंजेस दो यार, तो मैं वो भी पूरे करूँगी। अब ना ये प्यारा सा डिज़ाइन आपको नहीं दिख रहा होगा, तो उसके लिए हम स्प्रे कर देंगे पूरे ट्रांसपेरेंट शीट पर एंड ना वो हमारे इस पेपर पर टर्न आउट हो जाएगा। एंड इसे थोड़ी देर के लिए ड्राई होने रख देंगे। ये देखिए कितना प्यारा सा टेक्सचर टर्न आउट हुआ है। अब पीछे ना मुझे क्या हुआ समझ नहीं आया, बट मैं तो ना पूरे हाथ ड्रॉ कर दिया हूँ। एंड ना साथ ही साथ इनकम्प्लीट ना लगे इसलिए मैं डॉट्स भी ड्रॉ कर दी हूँ। अब उसे फोर साइड से भी ना फोल्ड कर देना है। एंड हाँ, मैं आपको बता दूँ, स्टार्टिंग में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा एंड उसके बाद सब कुछ इतना इजी हो जाएगा ना। टू टू थ्री टाइम्स कर लो आप लोग ये सेम ओरिगामी को एंड ना आपके लिए बस इतना इजी हो जाएगा। अब सेम ना हमें ऐसा फोल्ड करना है, फोर साइड से भी कर दो यार। करने के बाद हम इसे पीछे की तरफ मोड़ देंगे एंड ऐसा मिडिल पार्टीशन ले लेंगे एंड टू साइड से इसे फोल्ड कर देंगे। सारे स्टेप्स फॉलो करना गाइस, फिर मेरे जैसा ही बन पाएगा। अब ये सेम रिपीट कर लेंगे इस साइड भी। एंड ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि कॉर्नर्स में ना ऐसे स्क्वायर्स बन जाए एंड ऐसे हमें ऐसे फोल्ड करना है। ये स्टेप थोड़ा सा ध्यान से देखना ताकि आप लोगों को ये ईजी हो। उसके बाद हमें इसे फोर साइड्स भी सेम स्टेप रिपीट करना है। लग रहा है ना इजी? हाँ, अब ऐसा मिडिल पार्टीशन ढूंढना है एंड इसे ऐसा फोल्ड करना है, प्रॉपर फोल्ड करना गाइस। ये ये मुझे फर्स्ट टाइम पे तो नहीं आया था, मैंने थोड़ा सा टेक्निक सीखा एंड मुझे आ गया। अब इसे यहाँ से ऐसा ओपन करना है फोर साइड से भी। ये देखो गाइस बन गया। एंड अब इसे थोड़ा सा ओपन कर देंगे नीचे से, तो हो गया। हाँ हो गया गाइस। एंड ये आप होल्डर की तरह आप लोग यूज़ कर सकते हो। ये मेरा फर्स्ट ट्राई है एंड ये मेरा सेकंड ट्राई है, जैसे आप लोगों को दिख रहा है। एंड इसमें जैसे उन लोगों ने चीज़ें भरे थे, मैं भी ना उसमें अपने ज्वेलरी की चेन्स और क्लिप्स वगैरह रख रही हूँ। आप भी रखो।